भारत को स्वदेशी बनाने की लड़ाई लड़ने वाले, 3700 से अधिक विदेशी कमपनियों की लूट से सावधान करने वाले और बिना दवा के स्वस्त रहने के जीवन विज्ञान को सिखाने वाले राजियू भाई ने 23 सालों में 12,000 से अधिक व्याख्यान देकर देश श्वासियों को जागरुद किया राजियू भाई ने किसानों को समझाया कि किस तरह वे सस्ति खेती कर सकते है विद्यार्तियों को समझाया कि उनकी प्रतिभा किस तरह विदेशी कमपनियों और विदेशों को समरुद्ध बना रही है आम आदमी का किस तरह शोशन हो रहा है हम किस तरह फिर से गुलाम हो रहे है हमारे छे लाग से अधिक क्रांतिकारियों ने अपने प्राणों की बाजी लगा कर जिस भारत को आजाद कराया उसी भारत को किस तरह आज की राजनेता और अधिकारी लूट रहे है भारत को फिर से सोने की चिडिया बनाने के लिए और शोशन वहीम भारती अविवस्ता को स्तापित करने के लिए अपने प्राणों को निवचावर करने वाले राज्यू भाई के व्यक्षानों को सुने और देश को स्वदेशी बनाने का संकल्प ले